हाय मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। चौबीस घंटे उसके दिमाग में रहना चाहते हो तो सिर्फ ये करो, फिर देखो चमत्कार। आपको ये लगता है कि यार हमारा Partner हमारे लिए सोचे, जितना हम सोच रहे हैं उतना वो हमारे लिए सोचे, हमें कॉल पे कॉल करता रहे, मैसेज पे मैसेज करता रहे, छुक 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 ट्रिंग ट्रिंग कॉल की घंटियां बजती रहे और हम उसे अवॉइड करें, वो हमारे लिए पागल हो जाए, क्रेजी हो जाए, ताकि हमें सुकून मिले, नींद आ सके, हम हैप्पी रहे, हम सिक्योर रहे। तुम्हारा माइंड इसी में दौड़ता है ना, तुम 24 आवर्स उसके लिए सोच रहे हो, अपने Partner के लिए, बट वो निठल्ला, वो निठल्ली बिल्कुल नहीं सोच रही। वो सोच रही है ये लल्लू है, ये मेरे पीछे बावला होगा, टुकड़ी टुकड़ी भागता रहेगा। और होता भी यही है, आप उनके पीछे भाग रहे हो, आप उन्हें पागल करने के लिए पता नहीं कितनी अनाप शनाप video देख रहे हो और कितनी पागलपंती हरकतें कर रहे हो। तो सब चीजों को छोड़ो, स्टार्टिंग से लेके एंड तक video को देखो। जो भी काम कर रहे हो, जेठालाल पारो भाग रहे हो तुम बबीता के पीछे, तो रुक जाओ, तसल्ली से बैठ जाओ। हाथी भाई आ जाओ, इधर बैठो और ध्यान से video को देखो। उससे पहले अगर पर्सनली मुझसे कॉलिंग के थ्रू बात करना चाहते हो तो स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहे होंगे, व्हाट्सएप पे जाके आप मैसेज करना, आपकी जो भी problem है वहाँ डेफिनेटली मैं सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूंगा। देखो, एक मैं आपको चीज बताता हूं कि आपको अंडरस्टैंडिंग रखनी चाहिए। अंडरस्टैंडिंग कैसे? एक मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, एक अंडरस्टैंडिंग होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये देखो, आपका Partner है तो वो क्या वर्क वगैरह कर रहा है क्या, वो क्या कॉलेज वगैरह, ऑफिस वगैरह, उसकी टाइमिंग क्या है, छह सात घंटे। अगर वो लड़का जा रहा है या वो लड़की अपना वर्क वगैरह कर रही है तो आपको उस टाइम उसको स्पेस देना चाहिए। उस टाइम वो आपको कॉल मैसेज नहीं कर सकती या नहीं कर सकता, आपको थोड़ी अंडरस्टैंडिंग रखनी पड़ेगी। अब आप सोचो भाई, लड़की तो ऑफिस पहुंच गई, लड़का तो पहुंच गया, मेरे को कॉल नहीं करा, दो घंटे हो गए, साला आधे घंटे बात हुई थी यार, कल तो पांच घंटे बात हुई थी, दस बजे भी कॉल करा था, ग्यारह बजे भी करा था, पांच मिनट बात करी, बीस मिनट बात करी, टोटल मिला के हो गया आठ घंटे बात करी, और आज तो पांच घंटे बात करी है। तुम इन चीजों को नोट क्यों कर रहे हो? हैं दुकानदार हो क्या, सेलमैन हो क्या, हैं सेल करनी है क्या तुम्हें? तुम्हें क्या अवार्ड मिलेगा क्या जो चीजों को नोट करते रहते हो? अरे तुम बेवकूफ बन जाओगे, अपनी लाइफ को झंड कर लोगे। इस चीज पे फोकस मत करो। कल इतनी देर बात हुई थी, बीस घंटे पंद्रह मिनट बात हुई थी, आज तो बात ही नहीं हुई, कल तो बीस कॉल आए थे, आज पांच कॉल आए थे। अरे भाई छह सात घंटे वो वर्क कर रहा है या कर रही है ऑफिस, तो फिर ही छोड़ो ना, उसकी भी तो पर्सनल लाइफ है। तुम झंड क्यों कर रहे हो? तुम कॉलेज या स्कूल जाते थे तो तुम्हें लगता था क्या कि सारी लड़के तुम्हारी गर्लफ्रेंड हो जाएगी, सबके साथ तुम फिजिकल हो जाओगे, सारे लड़के तुम्हारे बॉयफ्रेंड है, फिजिकल हो जाओगे? नहीं ना। तो आप अपने माइंड में ये गंदे थॉट्स क्यों डाल रहे हो कि वो लड़की किसी लड़के के साथ फिजिकल हो जाएगी, वो लड़का किसी लड़की के साथ फिजिकल हो जाएगा? ये हरकतें करोगे तो आपके दिमाग में वो चढ़ जाएगा, आपका Partner, उसके दिमाग में आप बिल्कुल नहीं चढ़ोगे, उसके दिमाग से उतर जरूर जाओगे। तो आपको यार थोड़ा खुला छोड़ना ताकि वहां वो फ्रस्ट्रेशन में आके फ्रस्ट्रेट होकर आपका बॉयफ्रेंड, आपकी गर्लफ्रेंड आपको कॉल मैसेज करे और वो आपके साथ चीजों को शेयर करे और आप कंफर्टेबली उससे फील करवाओ। अब आप अनफील करवा दोगे, ले क्यों नहीं करा ये वो, सर आ गया फोन कट कर दिया, ऐसी तैसी फलाना ढीकना बीसी एमसी कर दोगे तो लाइफ झंड हो जाएगी। थोड़ा कोऑपरेट करो, चीजों को समझो, आपको बिल्कुल प्यार मिलेगा डेफिनेटली। 24 आवर्स छोड़ो, दिन रात क्या सात जन्म तक तुम्हारे साथ रहेगी। सात जन्म का तो नहीं, इस जन्म तुम्हारे साथ रहेगा तुम्हारा Partner. तो थोड़ा सा तुम अंडरस्टैंडिंग करो, चीजों को समझो। अब कई ऐसी जॉब होती है कि जहां फोन वगैरह अलाउ ही नहीं होता यार, है ना, या उसको टाइम नहीं मिल पाता। थोड़ा बहुत जो टाइम मिलता है चार पांच घंटे वो Partner तुम्हें देने की कोशिश करता है, उस भी तुम लड़ाई करते हो, तूने मेरे को टाइम नहीं दिया, ये नहीं कर। अरे यार तुम उन चीजों को लाओगे तो Relationship झंडी नहीं हो जाएगा। जो टाइम मिल रहा है उस मोमेंट को थोड़ा सा एंजॉय लो, ठीक है। आप भी अपने काम वगैरह करो, वर्क वगैरह करो, वो अंडरस्टैंडिंग कर रहा है Partner तो तुम भी थोड़ा करो, तब माइंड में तुम रहोगे, वो समझेगा कि यार ये तो मैच्योर है, तो समझदार है, ये चीज है, ठीक है। अब आएंगे, एक चीज ये हो जाती है, बहुत ज्यादा प्यार हो चुका है, ठीक है। अब वो कॉल कर रहा है तुम्हारा Partner, तुम अटेंड कर रहे हो, तुम बिजी हो, ठीक है, फैमिली में कोई फंक्शन है, तुमने कॉल अटेंड करा क्योंकि तुम बहुत ज्यादा प्यार करते हो, तुम प्रायोरिटी दे रहे हो, हाँ अच्छी बात है, देनी भी चाहिए। और कई कंडीशन में ये होता है कि ऐसी सिचुएशन होती है कि टाइम नहीं दे सकते, फिर भी तुम उसके लिए टाइम निकालते हो, ठीक है, तुम्हें अपने एफर्ट्स गट्स याद आ जाते हैं, तो तुम भी उम्मीद करते हो डेफिनेटली कि मेरा Partner भी हमारे लिए ऐसे ही टाइम निकाले। वो कहीं जा रहा है, तुम्हारा बॉयफ्रेंड तुम्हारी गर्लफ्रेंड है जा रही है, या किसी फंक्शन में वो बिजी है, या कहीं घूमने फिरने गया है या गई है, तो उस कंडीशन में वो तुम्हें कॉल नहीं कर पा रही या नहीं कर पा रहा। तब होता क्या, तुम्हारे सर पे वो चढ़ गई तुम्हारी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, है ना, चढ़ी गया, तुम प्यार करते हो। अब उसके कॉल मैसेज नहीं आए एक दो दिन, तुम होगे बावले होगे ना, तुम्हें रोना आएगा, तुम्हें याद आएगी, फील होगा, तुम्हें ये आएगा कि यार हमने तो एफर्ट्स लगाए थे बट ये क्यों नहीं लगा रहा, कि ये क्यों नहीं लगा रही, ये तो प्यार नहीं कर रही, नहीं कर रहा। देखो मैं आपको एक चीज कहूंगा, तुम अपनी जगह एकदम सही हो, ठीक है, बट वो अपनी जगह सही है और थोड़ी बहुत नहीं भी होगी मान लो, है ना, इसलिए नहीं है क्योंकि यार तुम तो बिजी में भी तुमने टाइम निकाला, ऐसी सिचुएशन थी टाइम नहीं दे सकते, बट उसकी खुशी के लिए तुमने टाइम निकाला क्योंकि तुम बहुत ज्यादा प्यार कर रहे हो और वो इतना तुम्हारे जितना वो प्यार नहीं कर रहा है, नहीं कर रही है ना। तुम सौ कर रहे हो तो वो साठ कर रही है, क्योंकि जब फ्री में तो दुनिया टाइम दे देती है, जब वो Partner जो इंसान से तुम चाहते हो मेरे को टाइम मिले, वो जब इतना अपनी चीजों में इतना बिजी हो गया तुम्हें टाइम नहीं दे पा रहा, तो तुम्हें चीजों को सोचना चाहिए, ठीक है, तुम्हें छोड़ना नहीं चाहिए।
जब भी वो बात वगैरह करे तुम्हें फाइट वगैरह बिल्कुल नहीं करनी, चीज़ों को अंडरस्टैंड करना है, ठीक है। तुम अपनी जगह सही हो, वो कहे कि यार मैं बिजी हो गया था, हो गई थी, ये वो फलाना, सो बहाने देते लोग। देखो बहाने तो दुनिया निकाल लेती है, है ना, तो बहाने से अच्छा है कि सामने वाला टाइम भी निकाल लेता, पाँच सात मिनट तुम्हें सुकून मिल जाता, बट नहीं निकाला, तुम्हें कुछ नहीं करना, चुप रहना है। बट नेक्स्ट टाइम तुम्हें ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि तुम्हें इतना चूतियापन नहीं करना, है ना। तुम अगर बिजी हो, अगर तुम उस सिचुएशन में कॉल नहीं कर सकते तो तुम्हें कॉल नहीं करना। ये नहीं है पागलों के जैसे उस महफिल को छोड़ के आगे कॉल वगैरह कर दिया, क्योंकि तुम उसके लिए इतनी प्रायोरिटी नहीं रखते थे ना। अगर रखते तो वो दो मिनट तो निकालती या निकालता, बट नहीं निकालने, क्योंकि तुम निकाल रहे हो तो तुम तो बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे हो, बट उसके अंदर प्यार वो कहेगी या कहेगा है है, बट यार चीज़ें समझ आती है, कोई बेवकूफ़ नहीं है, तुम्हें समझ आ रहा होगा ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो तुम्हें क्या है, नेक्स्ट टाइम तुम अगर बिजी हो ना तो टाइम मत निकालना, ठीक है। अपन को फील नहीं करवाना, अपन को प्रायोरिटी इतनी नहीं देनी यार। देखो प्रायोरिटी उसी को दी जाती है जब वो इतना बिजी रहे, टाइम नहीं हो, तब वो तुम्हारे लिए टाइम निकाल लेना, तब मजा, उस प्यार को प्यार कहते हैं मेरी नज़रों में, है ना। तो वो चीज़ें फील करना, लल्लू मत बनना, तब तुम लोगों के दिमाग में फीड रहोगे, तब तुम्हारी वैल्यू रहेगी, नहीं तो तुम्हारी इमेज एक कागज़ की तरह रहेगी, लिखा और लोगों ने फाड़ दिया, ठीक है। तुमने कॉल करे, एफर्ट्स लगाए, कोई याद नहीं रखेगा उस एफर्ट्स को, फिर तुम गिनाते रहना, कुछ भी करते रहना, तुम बेवकूफ़ी घोषित होते रहोगे। एक रियल फैक्ट है। अगर तुम चाहते हो कि सामने वाला एफर्ट्स लगाए बहुत ज़्यादा, तो तुम्हारे में भी होना चाहिए कि तुम भी एफर्ट्स लगाओ, तुम भी निकाल सको, है ना। चलो वेरी गुड। एक चीज़ ये होती है। दूसरी चीज़ यार, हमेशा एक अपने माइंड में चीज़ डाल लेना, अगर तुम किसी को फोर्स कर रहे हो किसी चीज़ के लिए, तुम्हें जो नहीं पसंद, देखो अगर तुम्हें जो नहीं पसंद तो ये नहीं है सामने वाले को भी वो पसंद नहीं होगा, उसको क्या पता पसंद हो। तुम उसको किसी चीज़ के लिए बाउंडेशन में डालना चाह रहे हो, ठीक है, कि यार ये नहीं करना, वो नहीं करना, ये चाहिए वो चाहिए, वो चीज़ें मना हो रही है, तो समझ जाओ अभी नहीं है वो वाला दम नहीं है तुम्हारे प्यार में। अगर प्यार में दम होता तो हाँ निकलती है, अब तुम्हारे मुंह से हाँ निकलती होगी हर चीज़ों में, बट उसके मुंह से अगर ना निकल रही है तो तुम समझ जाओ इतना दम नहीं है तुम्हारे प्यार में, एक रियलिटी है, है ना। तो उस चीज़ों को फेस करो, खुद से कनेक्ट करो, है ना, कि यार यार एक चीज़ बताओ, अगर दुकानदार ने मना कर दिया कि शैम्पू नहीं है, ठीक है, या कुछ भी राइस नहीं है या ब्रेड नहीं है, तो तुम क्या कुत्तों के जैसे मांगते रहोगे, दो दो दो, नहीं है ना। तो तुम्हारी जो गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, जो तुम्हारी वाइफ है, हस्बैंड है, उसने मना कर दिया नहीं है, होते हुए भी वो चीज़ के लिए मना कर रही है, कर रहा है, फिर तुम गधों के जैसे कर रहे हो, तो वहाँ तुम्हारी औकात कुछ नहीं है, तुम क्या लो होगे एकदम। तो फिर उस चीज़ को एकदम निग्लेक्ट करो, क्योंकि उस तुमसे ज़्यादा वो चीज़ ज़रूरी है।
तो तुम नहीं हो ना उस लायक। तो उस चीज़ को एक्सेप्ट करो, डिमोटिवेट में नहीं जाना, एक्सेप्ट करना मेरे भाइयों, तब जाके चीज़ें अच्छी होंगी, तब तुम्हें मजा आएगा क्या है क्या नहीं है। I hope तुम्हें ये वीडियो समझ आई होगी। तो ऐसे तुम दुनिया की नज़रों में क्या सबकी नज़रों में हीरो हीरोइन बन सकते हो, फीड हो सकते हो। चीज़ों को एक्सेप्ट करना सीखो और खुद में फील करो चीज़ों को और खुद पे फोकस करो, सब तुम्हें प्यार करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना और ऐसे प्यार सपोर्ट बनाए रखना। बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।